हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS Law Classes में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह के most important MCQ question part seven. इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट से लेकर के पार्ट सिक्स तक अपलोड कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 131। पिछली वीडियो में हमने 130 तक क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया है। अब स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 131 से। संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की कौन सी धारा के अंतर्गत समाश्रित हित को बताया गया है? ऑप्शन ए धारा 19 के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा 21 के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा 20 के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा 22 के अंतर्गत। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा 21 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 132, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की धारा 26 संबंधित है। ऑप्शन ए पूर्वभाव्य शर्त की पूर्ति से, ऑप्शन बी सशर्त अंतरण से, ऑप्शन सी निहित हित से, ऑप्शन डी शाश्वतता के विरुद्ध नियम से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए पूर्वभाव्य शर्त की पूर्ति से। क्वेश्चन नंबर 133, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की धारा 19 संबंधित है। ऑप्शन ए आजाद व्यक्ति के फायदे के लिए अंतरण से, ऑप्शन बी सृष्ट हित के विरुद्ध निर्बंधन से, ऑप्शन सी निहित हित से, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यदि आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स बता सकते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी निहित हित से। क्वेश्चन नंबर 134, संपत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत सृष्ट हित के विरुद्ध निर्बंधन उपबंधित है? ऑप्शन ए धारा 11 के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा 12 के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा 13 के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा 15 के अंतर्गत। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा 11 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 135, बंधक कब हस्तांतरण पत्र द्वारा किया जाना चाहिए? अब यह किस धारा में दिया गया है? ऑप्शन ए धारा 55, ऑप्शन बी धारा 56, ऑप्शन सी धारा 57, ऑप्शन डी धारा 59। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी धारा 59। क्वेश्चन नंबर 136, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह के अंतर्गत अंतरण करने की प्रक्रिया होती है। ऑप्शन ए पक्षकारों के द्वारा, ऑप्शन बी विधि के द्वारा, ऑप्शन सी वसीयत के द्वारा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी के द्वारा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 137, संपत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा में स्थावर संपत्ति परिभाषित है? ऑप्शन ए धारा तीन के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा चार के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा दो के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा पाँच के अंतर्गत। तो स्थावर संपत्ति किस धारा में डिफाइन की गई है बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा तीन के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 138, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा तीन में निम्नलिखित में से क्या परिभाषित है? ऑप्शन ए लिखत, ऑप्शन बी भूबद्ध, ऑप्शन सी अनियोज्य दावे, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 139, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की किस धारा में रजिस्ट्रीकृत परिभाषित है? ऑप्शन ए धारा दो, ऑप्शन बी धारा तीन, ऑप्शन सी धारा पाँच, ऑप्शन डी धारा दस। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। किस धारा के अंतर्गत रजिस्ट्रीकृत परिभाषित है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा तीन के अंतर्गत, यानी धारा तीन के अंतर्गत रजिस्ट्रीकृत को परिभाषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 140, निम्नलिखित में से कौन अचल संपत्ति नहीं है? ऑप्शन ए बंधकदार का बंधक, ऑप्शन बी मछली पकड़ने या ले जाने का अधिकार, option C royalty, option D जो मशीनरी जमीन से संलग्न है। तो बताइए कौन सी संपत्ति अचल संपत्ति नहीं है? अगर आपने टीपीए को अच्छे से तैयार कर लिया है तो इसका उत्तर आप आसानी से बता सकते हैं। बताइए जल्दी, कौन सा अचल संपत्ति नहीं है? ऑप्शन ए कह रहा है कि बंधकदार का बंधक, ऑप्शन बी कह रहा है मछली पकड़ने तथा ले जाने का अधिकार, ऑप्शन सी है रॉयल्टी, ऑप्शन डी जो मछली जमीन से संलग्न है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी रॉयल्टी, यानी रॉयल्टी अचल संपत्ति नहीं है। क्वेश्चन नंबर 141, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की किस धारा के अंतर्गत दस्तावेजों के निरीक्षण और पेश कराने का अधिकार उपबंधित है? ऑप्शन ए धारा साठ ए में, ऑप्शन बी धारा साठ में, ऑप्शन सी धारा साठ बी में, ऑप्शन डी धारा इकसठ में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। क्वेश्चन कह रहा है कि किस धारा के अंतर्गत दस्तावेजों के निरीक्षण और पेश कराने का अधिकार उपबंधित है। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा साठ बी।
यानी धारा साठ बी के अंतर्गत दस्तावेजों के निरीक्षण और पेश कराने का अधिकार उपबंधित है। Next question, question number 142, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की कौन सी धारा के अंतर्गत बंधककर्ता की पट्टा करने की शक्ति दी गई है? ऑप्शन ए धारा पैंसठ के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा पैंसठ ए के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा छियासठ के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा सड़सठ के अंतर्गत। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा पैंसठ ए के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 143, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की किस धारा के अंतर्गत बंधक धन के लिए वाद लाने का अधिकार दिया गया है? ऑप्शन ए धारा अड़सठ के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा सत्तर के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा बहत्तर के अंतर्गत, ऑप्शन डी धारा चौरासी के अंतर्गत। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा अड़सठ के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 144, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा इकहत्तर निम्नलिखित किससे संबंधित है? ऑप्शन ए सकब्जा बंधकदार के अधिकार से, ऑप्शन बी बंधित पट्टे का नवीनीकरण, ऑप्शन सी बंधक संपत्ति में अनुवृद्धि, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? धारा इकहत्तर किससे संबंधित है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बंधित पट्टे का नवीनीकरण, यानी धारा इकहत्तर जो है वो बंधित पट्टे का नवीनीकरण से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 145, बंधक विलेख को परिभाषित किया गया है। ऑप्शन ए धारा पचपन में, ऑप्शन बी धारा छप्पन में, ऑप्शन सी धारा अट्ठावन में, ऑप्शन डी धारा साठ में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा अट्ठावन में। क्वेश्चन नंबर 146, संपत्ति अधिनियम अठारह सौ बयासी में सर्वप्रथम संशोधन कब किया गया? ऑप्शन ए धारा उन्नीस सौ उनतीस में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौवन में, ऑप्शन सी 1935 में, ऑप्शन डी 1940 में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतीस में, यानी टीपीए में सर्वप्रथम संशोधन उन्नीस सौ उनतीस में किया गया। क्वेश्चन नंबर 147, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा 100 निम्नलिखित किससे संबंधित है? यानी जो 100 सेक्शन है वो किससे संबंधित है? ऑप्शन ए भार से संबंधित है, या फिर ऑप्शन बी आगमों का लागू होना, ऑप्शन सी बंधकित संपत्ति की कुर्की, ऑप्शन डी प्रत्याशन। तो किससे संबंधित है बताइए? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए भार, यानी जो 100 सेक्शन है वो चार्ज से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 148, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की धारा 105 में निम्नलिखित में से किसको परिभाषित किया गया है? ऑप्शन ए पट्टाकर्ता, ऑप्शन बी पट्टेदार, ऑप्शन सी प्रीमियम और भाटक, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए?
यानी सेक्शन 105 में किसको डिफाइन किया गया है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, यानी उपरोक्त सभी पट्टाकर्ता, पट्टेदार और प्रीमियम भाटक सभी को इसमें डिफाइन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 149 संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की कौन सी धारा के अंतर्गत पट्टाकर्ता और पट्टेदार के अधिकार और दायित्व दिए गए हैं? ऑप्शन ए धारा 108, ऑप्शन बी धारा 107, ऑप्शन सी धारा 106, ऑप्शन डी धारा 104। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए? यानी किस सेक्शन के अंतर्गत पट्टाकर्ता यानी कि जो पट्टा देता है और पट्टेदार यानी पट्टा लेने वाला उसके अधिकार और दायित्व दिए गए हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा 108, यानी धारा 108 के अंतर्गत पट्टाकर्ता और पट्टेदार के अधिकार और दायित्व दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 150 संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की किस धारा के अंतर्गत विनिमय की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए धारा 105, ऑप्शन बी धारा 118, ऑप्शन सी धारा 120, ऑप्शन डी धारा 122। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा 118। क्वेश्चन नंबर 151 धन की विनिमय पर हर एक पक्षकार अपने द्वारा दिए गए धन के असली होने की तद्वारा वारंटी देता है। यह संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की किस धारा में दिया गया है? ऑप्शन ए धारा 121, ऑप्शन बी धारा 122, ऑप्शन सी धारा 119, ऑप्शन डी धारा 120। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा 121। क्वेश्चन नंबर 152 स्थावर संपत्ति के दान के प्रयोजन के लिए वह अंतरणदाता द्वारा या उसकी ओर से हस्ताक्षरित और कम से कम दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित रजिस्ट्रीकृत लिखत द्वारा करना होगा। यह संपत्ति अंतरण की किस धारा में प्रावधानित है? ऑप्शन ए धारा 124, ऑप्शन बी धारा 123, ऑप्शन सी धारा 125, ऑप्शन डी धारा 126। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा 123। क्वेश्चन नंबर 153 संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की किस धारा के अंतर्गत दान, निलंबित या प्रतिसरण कब किया जा सकेगा के संबंध में बताया गया है? ऑप्शन ए धारा 124, ऑप्शन बी धारा 125, ऑप्शन सी धारा 126, ऑप्शन डी धारा 127। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा 126। क्वेश्चन नंबर 154 संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह की धारा 128 निम्न किससे संबंधित है? ऑप्शन ए सर्वस्व आदाता से, ऑप्शन बी दुर्वरदान से, ऑप्शन सी बंदीकृत ऋण, ऑप्शन डी विनिमय से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स बताइए जल्दी।
बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा, इससे पहले कि हमने जो पार्ट टीपीए के अपलोड कर दिए हैं उन्हें आप ज़रूर देखें, जिससे कि उसमें काफ़ी क्वेश्चन हमने कराए हैं टीपीए के, उसका आपका अच्छे से रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम जल्द ही है आपका। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, सर्वस्व आदाता से, यानी सेक्शन 128 सर्वस्व आदाता से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 155, संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी की किस धारा में अभिकर्ता पर तामील या उसकी निविदा के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं? ऑप्शन ए धारा 100, ऑप्शन बी धारा 101, ऑप्शन सी धारा 103, ऑप्शन डी धारा 102। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। यानी क्या कह रहा है क्वेश्चन आपसे? क्वेश्चन कह रहा है कि अभिकर्ता पर तामील या उसकी निविदा के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं। हमने आपको ऑप्शन बता दिए, आप हमें उत्तर बताइए। आपकी अगर तैयारी हो गई है टीपीए की तो, नहीं हुई है तो भी आप सोच समझ कर बताइए कि इसका सही उत्तर हो क्या सकता है। बाकी हम सही उत्तर तो आपको बता ही देंगे। ऑप्शन ए दे दिया है धारा 100 के अंतर्गत, नेक्स्ट है धारा 101 के अंतर्गत, फिर है 103 के अंतर्गत, फिर है 102 के अंतर्गत। चारों में से कौन सा सही उत्तर है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी धारा 102, यानी धारा 102 के अंतर्गत अभिकर्ता पर तामील या उसकी निविदा के संबंध में प्रावधान दिए गए हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमने अब तक टीपीए के टोटल 155 क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी इसका लाभ उठा सकें, आपके और आपके एग्ज़ाम, आपके दोस्तों के एग्ज़ाम में अच्छे से तैयारी हो सके। ठीक है, और जितने भी हमने इससे पहले पार्ट अपलोड कर दिए हैं उन्हें भी आप ज़रूर देखें। Okay, thank you so much.